हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अ, हिंदी टाइपिंग के लिए 50 शब्द प्रति मिनट के इस CRASH COURSE का आज आठवां दिन है। सो, आज आपके सामने ये बहुत ही आसान सा एक पैरा लिखा हुआ है, हिंदी का है, बहुत आसान हिंदी है और इसको आपको 5 बार करना है। इसका, इसकी जो PDF है उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप उसको डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट निकलवा करके आप टाइप कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें जैसे आपका यहाँ पे ये डैश दिया हुआ है, शिक्षा डैश उप डैश मंत्री डैश महोदय, तो यहाँ पे आपका गलती होने का चांस ज़्यादा है। तो इसको जो इतना पार्ट है ना, शिक्षा उप मंत्री महोदय, ये आपको बहुत सावधानी से और एक एक शब्द एक एक अक्षर को ध्यान से टाइप करना है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा हुआ है घर घर, जो शब्द रिपीट होता है तो अक्सर वहाँ पे गलती हो जाती है, चाहे वो इंग्लिश टाइपिंग हो चाहे वो हिंदी टाइपिंग हो, जो भी शब्द कहीं पे रिपीट होता है ना तो वहाँ पे गलती होने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है। साथ में यहाँ पे डैश भी लगा हुआ है <clears throat> तो यहाँ पर आप गलती कर सकते हैं, तो इसको आपको ध्यान से टाइप करना है, ठीक है। और बाकी इसमें ऐसा कोई बहुत कठिन शब्द है नहीं। अतः लिखा हुआ है यहाँ पे आपका, ये दो, दो डॉट रखे हुए हैं, इसको क्या बोलते हैं हिंदी में, विसर्ग या कॉलन होता है ये, ठीक है। तो ये यहाँ पर आप गलती कर सकते हैं, तो इसको भी आपको सावधानी से टाइप करना है। अच्छा, ऊपर जो पैरा द-, जो आपका दिया है पैरा, ये इसको आपको 5 बार करना है। अच्छा, काफ़ी लोग कमेंट में ये पूछ रहे थे कि इसको हम, अ, 10 बार क्यों नहीं कर रहे हैं, इसको हम 20 बार क्यों नहीं कर रहे हैं, जैसे पहले वीडियोस में मैंने आपको, अ, बताया था। तो अब आप काफ़ी प्रैक्टिस ऑलरेडी कर चुके हैं, आपने 35 वर्ड्स पर मिनट का CRASH COURSE पूरा किया है और इसके, इस वाले CRASH COURSE में भी आपने, अ, डे 5 तक शायद मैंने तो आपको 30-30 बार बोला था, आपने तो, आ, आपने काफ़ी प्रैक्टिस कर ली है, तो अब ये सफिशिएंट है 5 बार, ठीक है। और मैं आपको हर वीडियो में जो कहता हूँ कि आपको गलतियाँ कम से कम करना है, गलतियाँ कम होंगी तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और जो पूरा पैरा है ना उसको आप अच्छे से एक्यूरेसी के साथ में टाइप कर पाओगे और आपकी स्पीड भी सही रहेगी, ठीक है। अब आप जब गलतियाँ कम करोगे तो जाहिर सी बात है आपको बैक स्पेस का यूज़ भी कम से कम करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको मैं जो हर वीडियो में कहता हूँ कि आपको शुरू की 4 या 5 लाइन जो है ना वो आपको बहुत अच्छे से, बहुत केयरफुली, बहुत सावधानी से एक एक शब्द, एक एक अक्षर, एक एक पाई मात्रा आपको देखते हुए टाइप करना है। इंग्लिश ईजी होती है, हिंदी टाइप करने में थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना होता है शुरू में, बाद में फिर तो सब यूजुअल बन जाता है। लेकिन शुरू में आपको हिंदी टाइपिंग के लिए एक, अ, खास ध्यान देना होता है, ठीक है। तो आप शुरू की 4 से 5 लाइन बहुत आराम से, बिल्कुल रिलैक्स होके स्लो टाइप करो, ठीक है। आपकी गलतियां अगर नहीं होंगी तो आगे भी, अ, पैरा में आपकी गलतियां नहीं होंगी या कम से कम होंगी, ठीक है। तो इसकी PDF को आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं और उसका प्रिंट आउट निकलवा करके आपको टाइप करना है। कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर डायरेक्टली मैसेज करके पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you.